Welcome to my YouTube channel Lipsa corner. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। तो आज सिलाइयों के साथ मैं एक बहुत ही इजी और सुंदर सा पैटर्न बना रही हूँ। इसके लिए फंदे मैंने ऑड नंबर थर्टी वन डाले हैं और थोड़ा सा रेड कलर के साथ बना लिया है और इसकी जो फर्स्ट रो है डिज़ाइन के साथ वो मैं वाइट कलर के साथ स्टार्ट कर रही हूँ। तो ये जो डिज़ाइन है ये उल्टी साइड से स्टार्ट होगा, मतलब रॉन्ग साइड से स्टार्ट होगा और ये जो रॉन्ग साइड है ये पूरी की पूरी ही उल्टी बनाई जाएगी, मतलब ये अपनी तरफ बनाई जाएगी पूरी रो। तो ये जो डिज़ाइन है ये बनाना बहुत ही इजी है और जो बिगनर्स हैं, जो निटिंग अभी स्टार्ट कर रहे हैं सीखना, उनके लिए भी ये बहुत ही इजी है बनाना। तो इस तरह से मैंने इसकी जो डिज़ाइन की फर्स्ट रो है उसको कंप्लीट कर लिया है और जो सेकंड रो है उसमें मैंने पहले फंदे को बुनाई कर लिया है। आप या इसे स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। धागा अपनी तरफ किया है और इस वाले फंदे को मैंने इस तरह से उठा करके स्किप कर लिया है। अगले फंदे की बुनाई कर ली है, इससे अगले फंदे को भी स्किप किया है, उससे अगले फंदे की बुनाई कर ली है और फिर अगले फंदे को फिर स्किप किया है और अगले की बुनाई कर ली है। यहाँ जो हम स्किप कर रहे हैं वहाँ एक लूप जैसा बन जाता है और इसी तरह से हमने इस पूरे के पूरी लाइन को कंप्लीट करना है। मतलब एक फंदे को स्किप करना है और एक को बुनाई करना है। ये जो हमारी सीधी साइड है पर हमें बनानी ये उल्टी है, मतलब अपनी तरफ ही इसकी बुनाई करनी है। तो इस तरह से इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है और इसके बाद जो हमने फंदा बुनाई किया है उसको सीधा बनाना है और जो स्किप किया है उसको हमने उल्टा बनाना है। तो आइए देखते हैं कैसे बनाना है। पहला फंदा तो हमने स्किप कर लिया। अब ये देखो कि ये हमने स्किप किया था पहले, तो इसको हमने बाहर की तरफ बुनाई कर देना है।
और जिसको हमने बुनाई किया था उसको हमने अपनी तरफ बुनाई करना है। इसको बाहर की तरफ करना है और इसको अपनी तरफ करना है। यहाँ पे पता चल जाता है कि हमने कौन सा फंदा स्किप किया है। जो स्किप किया है उसके नीचे एक लूप जैसा आ जाता है, तो इसको हमने बाहर की तरफ बुनाई करना है। और इसी तरह इस पूरी की पूरी लाइन को कंप्लीट करना है। मतलब कि एक फंदे को, मतलब जो स्किप किया था हमने उसको बाहर की तरफ बुनाई करना है और जिसको हमने बुनाई किया था उसको हमने अंदर की तरफ बुनाई करना है। तो इस तरह से हमने इस पूरी की पूरी लाइन को कंप्लीट कर लेना है। तो ये डिज़ाइन बनाने में बहुत ही ज़्यादा इजी है। इसके बाद जो इसकी अगले वाली लाइन है उसको पूरा का पूरा सीधा ही बनाना है। ये इसकी फोर्थ लाइन है। इसके बाद जो अगली लाइन होगी उसमें हम धागा चेंज कर देंगे। इसको आप दो कलर्स में भी बना सकते हैं और मल्टी कलर्स में भी बना सकते हैं। ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है देखने में। इसके बाद जो हमारी अगली रो होगी, जो फिफ्थ रो होगी, उसमें हम धागा जो है वो चेंज कर देंगे और इसको पूरा का पूरा जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई थी ऑपोजिट साइड में, मतलब रॉन्ग साइड में जो रो बनाई थी हमने उल्टी, वैसे ही इस रो को भी हम बना लेंगे और इस तरह से पूरा कर देंगे। अब जो हमारी नेक्स्ट रो होगी वो बिल्कुल जैसे हमने सेकंड रो बनाई थी वैसे ही बनाएंगे, पर सेकंड रो में हमने इस फंदे को स्किप किया था, लेकिन यहाँ पर हम इसको बुनाई कर लेंगे अपनी तरफ और अगले फंदे को स्किप करेंगे, उससे अगले फंदे को बुनाई कर लेंगे, अगले फंदे को स्किप करेंगे और अगले फंदे की बुनाई और उससे अगले फंदे को स्किप करेंगे। मतलब जैसे हमने सेकंड रो में जो फंदा बुनाई किया था उसको हम स्किप करेंगे और जिस फंदे को हमने स्किप किया था उसकी हम बुनाई कर लेंगे। और इस रो को हम बिल्कुल जैसे हमने सेकंड रो बनाई थी वैसे ही बनाएंगे। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट रो होगी वो बिल्कुल हमारी थर्ड रो की तरह होगी कि जो हमारा बाहर की तरफ मतलब बुनाई होगा वो फंदा स्किप किया होगा और जो हमने बुनाई किया है फंदा वो हम अपनी तरफ को बुनाई करेंगे। तो इस तरह से इस पूरी की पूरी लाइन को हमने कंप्लीट कर लेना है।
और इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद जो हमारी नेक्स्ट रो होगी वो हमारी फोर्थ रो की तरह होगी। मतलब जैसे हमने फोर्थ रो बनाई थी बिल्कुल सीधी ही वैसे ही बनेगी और फोर्थ रो के बाद जो हमारी नेक्स्ट रो होगी वो नेक्स्ट थ्रेड के साथ होगी। मतलब चाहे आप वाइट कलर ही यूज़ कर लो, चाहे आप कोई और कलर यूज़ करना चाहते हैं तो वैसे कर लो। तो इस तरह से इस रो को कंप्लीट करने के बाद जो हमारा डिज़ाइन है वो कुछ इस तरह से बनकर दिखेगा। तो मैं इसको थोड़ा सा और बना लेती हूँ और फिर उसके बाद आपको दिखाती हूँ कि ये कैसा लग रहा है। तो ये मेरा डिज़ाइन मैंने थोड़ा सा बना लिया है और इस तरह से ये दिख रहा है। ये देखने में बहुत ही सुंदर है और आप इसे किसी भी बेबी सेट या लेडीज़ कार्डिगन में यूज़ कर सकते हैं। तो मेरी इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और साथ ही मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नोटिफिकेशन बटन पर भी क्लिक कर दीजिए। तो वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।